Assalamualaikum viewers आज जो हम अपटे वीडियो में डिसक्स करने वाले हो यह है कि हम Packet Tracer को किस तरहां से डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं तो जब-जब पहले आपने लिखना है Packet Tracer Free Download और enter कर देना है उसके बाद आके पास different links available होंगे जिस link से बिलकुल correct आपके पास जो है Packet Tracer डाउनलोड होगा वो है Cisco की website NetAcad, ठीक है हम इसको click करेंगे, आपने यहाँ पर क्या करना है कि आपने Packet Tracer के course के लिए enroll करना है, जब आप enroll करेंगे, enroll करने के बाद इस course के लिए आपको फिर वो option देगे कि आप free copy Packet Tracer की करता है, आप इसमें क्या क्या कर सकते हैं, इसकी length, cost, level, learning type, languages, हर चीज अवेलेबल हैं, तो आप यह course जो है थारोली पर भी सकते हैं, या पर अभी फिलहाल सिर्फ अपना Cisco Packet Tracer डाउनलोड कर सकते हैं, इसके लिए आपने sign up करना है, next step open हो जाएगी जहां पर आप enroll करोगे enroll करने के लिए क्या options, अपना first name दोगे, last name दोगे, email दोगे, यह सब देने के बाद, आप जो है, इनमें से कोई भी option select कर सकते हैं, अगर आप notifications हासल करना जाते हैं, तो यह select करने, वरना if you don't want any communication unless critical to your account, तो आप यह click करनें, ठीक है, फिर जो आपके account से critical चीज़े related होंगी, आपको mail के तुरू मिल जाएंगी, फिर आप यह certify करोगे, कि आप 13 years older हो, यह math question capture आप solve करोगे, like 1 plus 12 with 13, आप यहाँ enter करोगे, और submit कर दोगे, जब मैंने वहाँ submit के button पर click किया, तो यह sign in का page में यह पास appear हो गया, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर कोई से भी password random enter करेंगे, रेंडम नहीं, जो हमने वहाँ पर actually दिया है, अगर वहाँ पर password की जरुवरत थी, basically हमने वहाँ password कोई enter कर सकते हैं, और sign in कर लेंगे, अब यह आपके पास यहाँ पर course appear हो गया, ठीक है, यह introduction to packet tracer english 1120, यह आपके पास ही आपका course है, अब आप यहाँ पर read chapter 1 पर click करेंगे, introduction to packet tracer, तो यहाँ पर इसके अंदर जाने के बाद, यह course आपका start हो जाएगा first chapter, अगर आपका aim सिर्फ यह है, आपका aim सिर्फ यह है, आप डिरेक्ली डाउनलोड करना है, packet tracer को, तो आप यहाँ resources पर आएं, और download packet tracer पर click करेंगे, अब यह नई website हमाने पास open हो गई है, यह 64-bit download पर click करोंगी, और मैं जो downloading है, वो start हो जाएगी packet tracer की, like this, और इस तरह आपके पास यह 145MB का जो है setup, यह आपके पास download हो जाएगा, तो यहाँ पर यह setup डाउनलोड हो चुका है, अब आप इसके पर double click करेंगे, it will ask you permission, आपने इसको yes कर देना है, further आपके पास यह dialog box open होगा, जहाँ पर आपने इसको accept कर लेना है agreement को, और next कर देना है, then they will ask you whether you want to install Cisco packet tracer into the following folder or not, आप next कर दोगे, next again, again next and simply install, और यह अब आपके files को prepare कर देगा और आपके desktop पर install कर देगा, यह आपके hardware पर depend कर रहा है, इस PD process है, जल्दी से install हो जाता है, और install होने के बाद आपके पास एक wizard open होगा, कि क्या आप इसको अभी open करना चाहते हैं, तो आप launch का बटन क्लिक करेंगे, और उसको next कर देंगे, और वो Cisco packet tracer आपका launch हो जाएगा, simply जब आपका Cisco packet tracer download और install हो जाएगा, तो यह आपके पास open हो जाएगा, last wizard के बाद, ठीक है, यह आपके shortcut भी create हो गया, आप यहाँ पर भी desktop पर open कर सकते हैं, start में यहाँ जाकर, Cisco packet tracer लिखकर भी उसे search out करके run कर सकते हैं, and voila, finally, our Cisco packet tracer is installed, अब यहाँ पर क्या करना है हमाएपास, यह हमसे login का भी कहते हैं, जो के अभी यह नहीं पूछ रहे, but it depends, it asks you some later on, यह आपका पूरा workspace है, जहाँ पर आपने काम करना है, these are for other options, like routers है, switches है, hubs है, wireless devices, security, and van emulation, and furthermore things, अगर आपने को यहाँ पर topology create करनी, आपका यहाँ पस end devices है, आप उनको यहाँ प्लेस कर सकते हैं, वो प्लेस कर सकते हैं, इन में connection develop कर सकते हैं, and how it's gonna happen is that, आप यहाँ पर click करेंगे, ठीक है, और फिर आप इससे connection जो है, वो develop कर लेंगे, इसे, connect करें, and then उसको router के साथ attach कर दें, इस पे आप connections establish करके, इस workspace में काम करते हैं, पुरी topology build-up कर सकते हैं, router 0 पर double-click करेंगे, इसके configuration mode, उसकी पूरा इक dialogue box open हो जाएगा, properties का, physical properties है, configuration के लिए, उन्होंने हमें बताया है, इसकी ports पर हम different जो है, जाकर configuration कर सकते हैं, so this is all for it, okay, तो यह netiquette.com login अपेर हो गया हमाई पाज, I was already logged in, so it was not showing me this wizard, and I have logged out, in order to show you this screen, अब हम login करेंगे, आप आप वो ही अपना email या username देंगे, और वो देने के बाद आपना password टाइप करेंगे, और फिर आप रख सकते हैं, इसको keep me logged in, because आप personal computer user है, तो आपने simplist को use करते जाना है, so it would be easy for you to stay logged in, okay, so let's enter the password, and sign in, okay, यह भी click करने, इसको check box को check करें, keep me logged in, and then sign in, so that आप easily अपने workspace में work कर सकते हैं, and this is all, बस यहाँ पर आप अपना topology क्रेट कर सकते हैं, easily, and that's it for today, I hope that आपकी यह problem solve हो गई हो गई, Cisco Packet Tracer के install होने की, and if you have successfully installed it, let us know in the comment box, and अगर कोई क्योरी हो, कोई issue कहीं पर आ रहा हो, तब भी आपकी हमें comment box में comment करके बता सकते हैं, don't forget to like the video, share it with your friends, and subscribe to our channel, thank you and Allah Hafiz.